बहुत शुक्रिया है आपका CNBC बाजार में। और पहले तो बताएं आपके ओवरऑल नंबर्स के बारे में अगर आप बताना चाहें तो डिपॉजिट और लोन ग्रोथ हमने देखा है तो भी एक थोड़ा वीकनेस देख रहे हैं, आ, आ, कैसे आप देख रहे हैं और आ, वो आ, आ, कैसे आप समझाएं समझाएंगे?
जी। आ, जो हमारा ग्लोबल बिजनेस हमने जो कल डिक्लेयर किया रिजल्ट, ग्लोबल बिजनेस 10.12% वो बढ़ के इक्कीस लाख छप्पन हजार करोड़ हो गया। ग्लोबल एडवांसेस बारह पॉइंट वन वन परसेंट बढ़ के nine point two three lakh crore हो गया। और net profit that is one of the highest in the last several quarters, ये 43% बढ़ के 3,606 हो गया। एंड सिमिलरली हमारा जो नेट इंटरेस्ट इनकम वो 19.76% बढ़ के 8,903 करोड़ इतना हो गया। पीसीआर जो है हमारा 337 पॉइंट वाईओआई वो बढ़ा है, 88.73 पहुंच गया है। एंड रैम क्रेडिट जो रिटेल, एग्रीकल्चर और एमएसएमई, ये 13.63 that is in double digit और यही हमारा गाइडेंस था।
हम्म।
आ, वो 13.63 बढ़ के पांच लाख सोलह हजार नौ सौ उनचास करोड़ बढ़ गया है।
हम्म।
और जहां तक हमारा एनपीए का सवाल है, ग्रॉस एनपीए 161 बिप्स जो है डाउन होके 4.76 फ्रॉम 5.25 and similarly net N net NPA अठहत्तर टका जो है वो कम होके 1.41% पे चला गया है।
ji sir. हम्म।
सो so, हमारा जी जी
जी। तो अभी आगे जाके आप डिपॉजिट क्या क्या सिनेरियो देख रहे हैं, ग्रोथ कैसे देख रहे हैं और अभी का जो डिपॉजिट जब जो आए हैं सेविंग्स डिपॉजिट, क्या वो इंक्रीमेंटल कॉस्ट पे आए हैं?
डिपॉजिट जी हाँ नहीं, सेविंग्स और जो कासा हमारा है वो तो सिमिलर कॉस्ट है, उसमें we are not going to increase any this no, but liquidity का प्रेशर है जो रहेगा मार्केट में, तो हम but we have taken several measures in the past six month. हम लोग छह महीने में बहुत सारे इसके ऊपर काम किए हैं और कस्टमर एंगेजमेंट हमने बढ़ाया है, कस्टमर इंटरेक्शन बढ़ाया है, कस्टमर सर्विस ब्रांच में बढ़ाया है।
हम्म।
और हम लोग ये सिल्वर, गोल्ड, डायमंड और प्लेटिनम ये चार तरह के प्रोडक्ट लाए हैं कासा बढ़ाने के लिए, जो सैलरी सैलरीड क्लास के लिए है और बहुत सारा इंसेंटिव भी हमने उसमें इनबिल्ड किया है।
जी। हम्म।
तो and we have seen traction, ये जो छह महीने में बहुत सारा ट्रैक्शन हम देख रहे हैं ये कासा।
जी।
तो कासा अगर आप देखेंगे मार्केट को तो बहुत सारे लोग अपना कासा लूज किए हैं, बट हम लोग लूज नहीं किए हैं, we are static on that and हमने इंक्रीज ही किया है 3.77 वाईओआई।
ठीक है। सा
तो going forward also going forward also हम देख रहे हैं जो हमारा इसी तरह का मार्केट पोजीशन रहेगा।
hmm. हम्म अगर लोन ग्रोथ देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, ऑफ कोर्स आप फोर क्वार्टर का बेस्ट आप लोन ग्रोथ लेके आए हैं, लेकिन इंडस्ट्री के हिसाब से देखें तो थोड़े लेवल्स अभी भी कम है।
जी।
आप क्या आउटलुक रख रहे हैं और यहाँ ग्रोथ की कितना अभी गाइडेंस दे रहे हैं आगे जाके?
एक्चुअली जो पब्लिक सेक्टर जो बैंक्स हैं उसमें हमारा जो फर्स्ट टू क्वार्टर्स थोड़ा सा जो ग्रोथ है हमारा ये परफेक्टली इन ऑर्डर, लेकिन आग, आगे जो दो क्वार्टर्स है Q3 एंड Q4 उसमें हमारा यही थर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट का हम लोगों ने पिक किया है ग्रोथ, जो ग्रोथ रहेगा हमारा।
हम्म
और कॉर्पोरेट और रैम दोनों वो मिक्स होगा और हमारा जो रैम है वो ये 56 है और कॉर्पोरेट 44 है।
हम्म
हम इसी लाइन पे और काम करेंगे।
ठीक है, कॉर्पोरेट्स जो है वो काफ़ी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं आपके लोन ग्रोथ में, क्या वो कैपेक्स के लिए लोन्स ले रहे हैं?
हाँ, कैपेक्स कैपेक्स के लिए भी है, इंफ्रास्ट्रक्चर मोस्टली, और बहुत सारे जो ये सीमेंट सेक्टर है, स्टील सेक्टर है, डेटा सेंटर, अभी जो डेटा सेंटर हमने काफी सारे उसमें लोन सैंक्शन किया है। सो these and small port है, एयरपोर्ट्स है। So we are we are giving in all segment of the business.
हम्म आ,
तो कॉर्पोरेट का भी ट्रैक्शन जो है, जो कैपेक्स का वो है, मतलब already they have started investing in capex.
हम्म आपकी एक बैंक जो अलग पड़ रही है वो है रिटेल लोन्स में। अगर इंडस्ट्री के हिसाब से हम देखें, क्या आप जानबूझ के रिटेल लोन्स में कम कर रहे हैं? क्या वो जो आरबीआई का रेगुलेशन आया है कि अनसिक्योर्ड लोन्स के लिए, उसमें भी कुछ उसके लिए कर रहे हैं, क्या रीजंस है?
नहीं, नहीं नहीं, हमारा जो रिटेल है अगर आप देखेंगे housing we are very strong, और ये इवन ये क्या बोलते हैं दिस व्हीकल और एजुकेशन लोन, वो हमारा ग्रोथ जो है डबल डिजिट में है। और जहां तक पर्सनल लोन का सवाल है तो केनरा बैंक में हम लोग उसी को पर्सनल लोन देते हैं, दैट इज अनसिक्योर जो बोलते हैं, जिसका सैलरी हमारे पास है। तो इसीलिए इसमें हमारा कोई थ्रेट नहीं है, even from the point of view of regulation, जो आरबीआई का रेगुलेशन है, क्योंकि हमारा ये सिक्योर्ड है और ये between two to four three years का ही होता है। एंड एनपीए भी अगर आप देखेंगे इसमें तो वन टू वन पॉइंट फाइव के नीचे ही है इसका।
कुछ आप फोरसी कर रहे हैं कि कुछ स्ट्रेस अनसिक्योर्ड रिटेल पोर्टफोलियो में, और कितना है टोटल, टोटल कितना है?
नहीं, रिटेल में हमारा ये जो एनपीए है वो कुछ ज्यादा नहीं है, 1.4748 के नीचे ही है। And we are we are not seeing any stress in this sector. हमारा जो हाउसिंग लोन है वो 0.68 है उसका एनपीए, इवन व्हीकल लोन जो है उसका 1.47 है, और एजुकेशन लोन, एग्रीकल्चर लोन और एमएसएमई लोन में थोड़ा स्ट्रेस है because of the the legacy, जो अब कोरोना के बाद जो बहुत सारा एमएसएमई अभी भी they are in little stress, लेकिन हमारा उस तरह का हमारा अगर आप एनपीए और एसएमए पोर्टफोलियो देखेंगे that is well balanced and very well managed.
हम्म ओके,
तो हम जैसे हमारा एसएमए बुक है वो 0.7% ऑफ द ग्रॉस एडवांसेस है।
बहुत शुक्रिया and all the very best sir for the next quarter too, और बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you, thank you madam, thank you, thank you very much.
અને સાથે જ.